विश्व भर में फैली महामारी के लगभग तीन महीने बाद क्रिकेट फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी आ रही है। जी हां, इस तारीख से New Zealand में खेला जाएगा IPL 2020। जानेंगे पूरी खबर विस्तार से। दरअसल IPL 2020 की शुरुआत 29 मार्च से होना था, लेकिन इस बीच दुनिया भर में फैली महामारी के बाद आईपीएल समेत कई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सीरीज को अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया जा चुका है। हालांकि लंबे इंतजार के बाद इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच 9 जुलाई से शुरू हुई टेस्ट सीरीज के साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट की शुरुआत हो चुकी है। आपको बता दें कि महामारी के प्रकोप को देखते हुए एशिया कप जैसा बड़ा टूर्नामेंट भी स्थगित किया जा चुका है। यहां तक कि इस साल अक्टूबर नवंबर में ऑस्ट्रेलियाई सरजमी पर खेले जाने वाला ICC T20 World Cup होना भी लगभग नामुमकिन है। अब New Zealand क्रिकेट बोर्ड की तरफ से बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि वह अपने देश में आईपीएल कराने को लेकर काफ़ी उत्सुक हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक New Zealand क्रिकेट बोर्ड ने BCCI के सामने अपने देश में आईपीएल कराने का प्रस्ताव रखा है। आपको बता दें कि New Zealand विश्व के उन देशों में शामिल है जो चीनी बीमारी पर पूरी तरह से नियंत्रण कर लिया है। New Zealand में हालात पूरी तरह से सामान्य हो चुके हैं। यानी New Zealand में अगर IPL 2020 का आयोजन होगा तो दर्शकों को भी स्टेडियम में जाने की अनुमति होगी। खैर, अब देखना होगा BCCI की तरफ से आखिरी फैसला क्या होता है। जानकारों की माने तो आने वाले कुछ समय में भारत में तेजी से फैल रही महामारी पर नियंत्रण नहीं होगा तो निश्चित तौर पर BCCI New Zealand में IPL 2020 के आयोजन पर विचार कर सकती है। दोस्तों, आईपीएल को लेकर आपकी क्या राय है? IPL 2020 देश से बाहर कराने का फैसला सही होगा या गलत? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं। दूसरी तरफ BCCI अध्यक्ष सौरव गांगुली ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान कहा है कि अक्टूबर नवंबर में हम आईपीएल कराने की तैयारी कर रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक आईपीएल का आयोजन अगर भारत में होता भी है तो सभी मैच खाली मैदान यानी बिना दर्शकों के ही खेले जाएंगे। खैर, अब देखना होगा BCCI का आखिरी फैसला क्या होता है। उधर भारतीय फैंस Rohit Sharma, महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह, Rishabh pant जैसे दिग्गज बल्लेबाजों की तूफानी बल्लेबाजी देखने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।